हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Polytechnic star में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ITI पॉलिटेक्निक्स paramedical का बारहवां लेक्चर करेंगे, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को मैंने जो एक हज़ार प्रश्नों का संकलन किया है या बारहवां लेक्चरर है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि सरकारी कॉलेज मिले, अगर आप ITI पॉलिटेक्निक्स paramedical करना चाहते हैं तो हमारे चैनल Polytechnic star को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो आज हमको जो पढ़ना है यहाँ से पढ़ना है, मुक्त रूप से लटकी चुंबक चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है, तो यह 18 डिग्री का कोण बनाता है। यह जो बनाता है कितने डिग्री का बनाता है, तो 18 डिग्री का कोण बनाता है। मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है, उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर टिकती है। और दूसरा तीसरा देखिए, चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है, तो चुंबकीय उत्तर व चुंबकीय दक्षिण, उत्तर से दक्षिण की ओर इंगित करता है। और अगला देखिएगा आप लोग, चुंबकीय पदार्थ जैसे लोहा, निकेल, कोबाल्ट आदि को आकर्षित करते हुए प्रतिकर्षित कर, कर सकते हैं, तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ को कर सकते हैं। अगला है कि विषुवत रेखा पर नीति कोण का मान होता है, तो जीरो डिग्री होता है। नीति कोण का जो मान होता है जीरो डिग्री होता है। अगला लिखा हुआ है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए, एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। तो कैसा होना चाहिए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं तो एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। कौन विद्युत अचुंबकीय, तो तांबा एक विद्युत अचुंबकीय पदार्थ है। अगला देखिएगा आप लोग, चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को कहते हैं, तो चुंबकीय दिक्पात कहते हैं, दिक्पात। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो हमारे चैनल Polytechnic star को सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे। अगला है, एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है, उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर ठहरता है। अगर इसे पहले का जो वीडियो नहीं देखें तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। डायनमो, जिसको विद्युत जनित, डायनमो या विद्युत जनित के कार्य करने का सिद्धांत जो है वह विद्युत चुंबकीय प्रभाव है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi प्रश्न है कि डायनमो या विद्युत जनित किसके कार्य पर काम करता है या सिद्धांत पे काम करता है, तो विद्युत चुंबकीय प्रभाव पर। अगला देखिएगा क्या लिखा है, यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव कहलाता है, परिणामी ध्रुव कहलाता है। जो अगर कोई चुंबक है, अगर उसका तीसरा ध्रुव भी है तो वह परिणामी ध्रुव कहलाता है, रिजल्टेंट पोल कहलाता है। अगला कि पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में विस्तृत होता है, दक्षिण से उत्तर की ओर में विस्तृत होता है। अगला देखिएगा, यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi है। लोहा का क्यूरी ताप होता है तो 780 डिग्री सेल्सियस होता है। उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक गॉस होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi है। अगला देखिए, यदि एक चुंबक के दो भागों में विभक्त कर दिया जाता है तो दोनों भाग पृथक पृथक चुंबक बन जाते हैं, यानी कि अलग अलग चुंबक बन जाते हैं।
अगला है, किसी चुंबक के आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है? तो दोनों किनारों पर जो होता है, पोल होता है, ध्रुव होता है, उस पर सबसे अधिक होता है। सबसे कम बीच में होता है। किसी चुंबक के आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होता है? तो मध्य में, यानी कि बीच में होता है। अगला है, अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं तो इस्पात से अस्थायी चुंबक बनाया जाता है, जिसको परमानेंट मैग्नेट्स बोलते हैं। अगला देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई अस्थायी चुंबक बनाया जाता है तो नर्म लोहा से, नर्म लोहे से अस्थायी चुंबक बनाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई। तांबा मुख्य रूप से विद्युत चालन के लिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विद्युत प्रतिरोधकता जो होती है बहुत कम होती है, निम्न होती है। अगला है शुष्क सेल है, तो शुष्क सेल एक तरह का प्राथमिक सेल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई। यह प्रश्न जो है लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट है, इस बार पूछा जा सकता है, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको कह सकते हैं आप। अगला देखिएगा, विद्युत उपकरण में अर्थ यानी कि जो अर्थिंग होता है, अर्थ का उपयोग होता है तो सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है अर्थिंग का। यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध 16 गुना हो जाता है। कितना हो जाता है? तो 16 गुना। बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है यह। अगला है, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है तो अमोनिया क्लोराइड, बहुत इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है, इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा। जो प्रश्न आपको नहीं आता हो कॉपी में नोट कर लीजिएगा। वैसे सारे लाइव क्लासेस खत्म होने के बाद आपको यह पीडीएफ मिल जाएगा। शुष्क सेल में किनका विद्युत अपघट्य के रूप में प्रयोग होता है? तो अमोनिया क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का। जब यह एक, एक हज़ार प्रश्नों वाला का लाइव क्लासेस टोटल खत्म हो जाएगा तब मिलेगा, ये नहीं कि खत्म होता है तो मिल जाएगा। किरचॉफ का धारा नियम आधारित है तो ऊर्जा के संरक्षण पर है। वैसे में आप अभी से ही लिखना चालू कर दे। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितना ऊर्जा प्राप्त करता है उसे एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई है यह। जब साबुन का बुलबुला आवेशित किया जाता है तब यह फैलता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था यह। डायनेमो एक मशीन है जिसका काम उच्च वोल्टेज के निम्न में परिवर्तित करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। स्थिर वैद्युत अपेक्षित अवक्षेपित प्रयोग किस नियंत्रित करने के लिए किया जाता है? वायु प्रदूषक के लिए। जब यह एक हज़ार प्रश्नों का लाइव संकलन खत्म हो जाएगा तो उसके बाद आप लोगों के लिए मैं प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन लाऊँगा, जो डायरेक्ट आप लोग को दिखाएँगे कि यह प्रश्न पूछा है। तो इसलिए यह प्रश्न को आप लोग पहले पढ़ लीजिए, सही से कॉपी में नोट करके याद कर लीजिएगा। ट्रांसफार्मर काम करता है तो केवल प्रत्यावर्ती धारा से। अगला एक किलोवाट घंटा का मान होता है तो 3.6 point six into ten to the power eight joule होता है। क्या होता है? तो 3.6 point six into ten to the power eight joule, दस के पावर आठ जूल। बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई है। अगला देखिएगा, प्रत्य, एक मिनट वेट कीजिए। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदला जाता है तो दिष्टकारी द्वारा दिष्टकारी द्वारा बदला जाता है, यानी कि डीसी द्वारा। अगला शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह रासायनिक ऊर्जा है। अगला है, यदि किसी प्रारूपी पदार्थ का वैद्युत प्रतिरोध गिरकर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? अतिचालक कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह।
यदि किसी प्रतिरोध तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ता है, यह भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। विद्युत मरकरी लैंप रहता है कम दाब पर पारा। अगला कि बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है रेगुलेटर। अगर उसके पंखे को गति स्पीड बदलना चाहते तो रेगुलेटर का यूज हम लोग करते हैं। विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते। इसका कारण क्या है? तो तंतु का प्रतिरोध तार, तारों की जो अपेक्षा अधिक होता है, इसीलिए चमकने लगता है। अगला है देखिए, प्रतिरोध का मात्रक क्या है? तो ओम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने एक वीडियोस करा है जिसमें सारा मात्रकों का वीडियोज है, वो वीडियोज आपने नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाके चैनल के प्लेलिस्ट में विज्ञान का एक प्लेलिस्ट होगा, उसमें जाके आप चेक कर सकते हैं। घरों में लगे पंखा, बल्ब आदि लगे होते तो समांतर क्रम में। अगला देखिएगा, वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? तो इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है। आप कार में जा रहे हैं, यदि असमान बिजली गिरने वाली हो तो सुरक्षित रहने के लिए कार की खिड़कियां बंद कर लेंगे। अगला देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi, सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाली प्रदीप्ति ट्यूबलाइट पर क्या अंकित होता है? पैंसठ सौ केल्विन अंकित होता है। मानव शरीर शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि क्या है? तो दस के पावर छः ओम। बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi है कि मानव का शरीर कितने प्रतिरोध का, तो दस के पावर छः ओम का। अगला है विद्युत उत्पन्न करने, एक मिनट, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो यूरेनियम का उपयोग होता है। अगला है कि मीका है उष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है। जलते हुए विद्युत बल्ब का तंतु का ताप होता है तीन हजार डिग्री सेल्सियस से पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi प्रश्न है यह। एम्पियर क्या मापने की इकाई है? तो विद्युत धारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, यह भी। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत है तो सौर बैटरी। सौर बैटरी के कारण ही विद्युत ऊर्जा का स्रोत उसमें संकलित रहता है। अगला है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का युक्ति है तो विद्युत मोटर है। अगला देखिएगा, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है तो इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा। यह भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तन करने वाली युक्ति को रेक्टिफायर कहते हैं। रेक्टिफायर क्या करता है? तो एसी से डीसी में चेंज करता है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है एसी वोल्टेज का उपचयन एवं या अपचयन करने के लिए। अगला है, प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु क्या है? तो पारा, वाष्प तथा आर्गन, यह है प्रदीप्ति नली में। अगला, तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए तो आधार सिरे से जोड़ना चाहिए।
अगला देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और vvi है। दो दो विद्युत आवेशों के बीच कूलम्ब लगने वाले बल से संबंधित है कूलम्ब लॉ। जो दो विद्युत के आवेश के बीच जो बल लगता है उसे कूलम्ब लॉ में हम लोग देखते हैं, वहाँ पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक दोनों से। ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है? तो 60 से 70 परसेंट भाग परिवर्तित होता है। अगला है, समान आवेशों में होता है विकर्षण होता है, विकर्षण जिसको अंग्रेजी में हम लोग रिपल्सन कहते हैं। अगला कि तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया है? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया है, लाइटनिंग कंडक्टर का। अगला कि तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया है। यह थोड़ा गलत है, यहाँ पे तांबे जो लिख दिया है, किससे किया? तो तांबे से किया, ये होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियोज़ में। जय हिंद, जय भारत। आप लोग दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर जो ITI polytechnics का जो पीडीएफ बना, ग्रुप बना हुआ है, सॉरी प्लेलिस्ट बना हुआ, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thanks for watching, thank you.